हालेलुया। हालेलुया। वो है सब कुछ तोलने वाला, वो है सब कुछ तोलने वाला, बंद दरवाजे खोलने वाला, मेरी रूह खुदा में मगन है, मेरी रूह खुदा में मगन है। जहाँ मेरी नजात से खुश है, जहाँ मेरी नजात से खुश है, मेरे सर को उसने बुलंद किया। अब कौन मेरा है तेरे सिवा, मेरी रूह खुदा में मगन है, मेरी रूह खुदा में मगन है, मेरी रूह खुदा में मगन है। तेरा धन्यवाद यीशु मसीह। यीशु मसीह तेरे पवित्र लहू की जय। हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह तेरे लहू की जय हो। यीशु मसीह तेरे पवित्र लहू की जय। यीशु मसीह हम तेरे पवित्र लहू को पुकारते हैं, तेरे पवित्र लहू को पुकारते हैं, तेरे लहू को पुकारते हैं, तेरे पवित्र लहू को, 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 पवित्र लहू को पुकारते हैं। यीशु मसीह तेरे पवित्र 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 लहू को पुकारते हैं। यीशु मसीह तेरे पवित्र लहू को पुकारते हैं। यीशु मसीह तेरे पवित्र लहू को पुकारते हैं। यीशु मसीह तेरे पवित्र लहू को पुकारते हैं, तेरे पवित्र लहू को पुकारते हैं। तेरे पवित्र लहू की जय जयकार, तेरे पवित्र लहू की जय जयकार, तेरे पवित्र <coughs> पवित्र लहू की जय जयकार, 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 पवित्र लहू की जय जयकार। यीशु मसीह तेरा धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। यीशु मसीह तेरा धन्यवाद। ये हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह तेरे लहू की जय, तेरे लहू की जय, तेरे लहू की जय। यीशु मसीह तेरी हजूरी में आते हैं, तेरी उपस्थिति में आते हैं यीशु मसीह। हालेलुया। तेरी महिमा गाते हैं, तेरी स्तुति गाते हैं, तेरे नाम को ऊँचा करते हैं, तेरे नाम के आगे झुकते हैं, तेरे नाम को सजदा करते हैं, तेरी बढ़ाई करते हैं। <coughs> यीशु मसीह तेरी सताइश करते हैं, तेरी परस्तिश करते हैं। Hallelujah, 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 hallelujah. तेरा धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। यीशु मसीह तेरा धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।
तेरे लहू की जय, लहू की जय, लहू की जय, लहू की जय। यीशु मसीह तेरे लहू की जय, तेरे लहू की जय। यीशु मसीह तेरे लहू की जय, तेरे लहू की जय। यीशु मसीह तेरे लहू की जय, तेरे पवित्र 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 लहू की जय हो। तेरे पवित्र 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 लहू की जय हो। तेरे पवित्र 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 लहू की जय हो। तेरे पवित्र लहू की जय हो। तेरे <coughs> पवित्र जलाली खून की जय, तेरे पवित्र जलाली खून की जय। यीशु मसीह तेरा धन्यवाद करते हैं, धन्यवाद करते हैं प्रभु जी। Hallelujah, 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 hallelujah. धन्यवाद, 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 धन्यवाद हो। हालेलुया। <clears throat> प्रभु जी ये दिन आपने बनाया है, यहोवा परमेश्वर <clears throat> ये दिन आपने बनाया है। प्रभु जी आपका धन्यवाद इस दिन के लिए। प्रभु जी ये दिन आपकी हजूरी से भरा है, ये दिन आपकी आशीष से भरा है। <clears throat> यीशु मसीह ये दिन तेरे लहू के साए के नीचे चलने का दिन है, ये दिन तेरे कलाम से भरने का दिन है। यीशु मसीह प्रभु ये दिन हालेलुया तेरे पंखों की पनाह में रहने का दिन है। इस दिन तू अपने पंख हमारे ऊपर फैला यीशु मसीह। प्रभु इस दिन में अपने लहू का अभिषेक दे हमें। इस दिन में पवित्र आत्मा का ताज़ा मसा कर। इस दिन में प्रभु हमें तेरे कलाम से आशीषित कर। इस दिन में तू हमें छू अपने कील दे हाथों से। यीशु मसीह इस नए दिन में हमें छू। प्रभु तेरी करुणा प्रति भोर नहीं होती है, तेरी करुणा प्रति भोर नहीं होती है। प्रभु तेरी नई की करुणा की बारिश हमारे ऊपर कर, नई की हुई करुणा की बारिश कर। प्रभु तेरी करुणा जो तूने नई की है उसकी वर्षा हमारे ऊपर कर। प्रभु जी हम तेरे लहू के, मैं तेरे लहू के साए के नीचे आता हूँ, मुझे धोए खुदावंद। हालेलुया। प्रभु हर दूषित विचार से, हर दूषित बात से जो मुंह से निकली खुदावंद, कल्पना से, भावना से, तो शुद्ध कर यीशु मसीह के लहू से पवित्र कर प्रभु। हालेलुया। प्रभु मुझको बना तू अपना पवित्र स्थान, धोकर शुद्ध कर अपने लहू से। मैं धन्यवाद के साथ मान कर तेरी बात जीऊंगा प्रभु तेरे लिए। प्रभु मुझको बना तू अपना पवित्र स्थान, धोकर शुद्ध कर अपने लहू से।
मैं धन्यवाद के साथ मान कर तेरी बात जीऊँगा प्रभु तेरे लिए। प्रभु मुझको बना तू अपना पवित्र स्थान, धोकर शुद्ध कर अपने लहू से। मैं धन्यवाद के साथ मान कर तेरी बात जीऊँगा मसीह तेरे लिए। Hallelujah, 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 hallelujah. <clears throat> Holy Spirit, fill my heart this morning, Holy Spirit. Cleanse me, wash me in the blood of Jesus. Purify me, Holy Spirit. Search my heart, search my ways, Holy Spirit. Align my life with your presence. Align my heart in your ways. Align my life, Lord, with your word of God. Hallelujah. तेरे लहू की जय, तेरे लहू की जय, खुदावंद यीशु मसीह तेरे लहू की जय। तेरे पवित्र पवित्र लहू छू खुदावंद, <clears throat> हमें चंगा कर, हमारे शरीरों को निरोआ कर दे। मुझे छू, मुझे चंगा कर, निरोआ कर, हमें सबको छू अपने लहू की शक्ति से। हमारी देह को, <clears throat> हम्म, हमारी जान को छू, हमारी आत्मा को छू, <clears throat> छू खुदावंद तेरी कुदरत के द्वारा, छू यीशु मसीह तेरे जलाली लहू के द्वारा, छू खुदावंद तेरे जलाली लहू के द्वारा, तेरे वचन के निर्मल पानी से शुद्ध कर, हम्म, तेरे वचन के निर्मल जल से शुद्ध कर। हम्म, तेरे वचन के निर्मल जल से शुद्ध कर। धो खुदावंद, धो खुदावंद, धो खुदावंद, धो खुदावंद हमें लहू से, लहू से, कलाम से, वचन से। प्रभु तेरी हजूरी से धो, तेरी पवित्र हजूरी से, पवित्र हजूरी से धो। रूह को धो, जिस्म को धो, जान को धो, चंगा कर, <clears throat> चंगा कर रूह जिस्म जान को, चंगा कर, चंगा कर, कमियाँ घटियाँ दूर कर, कमियाँ घटियाँ दूर कर, कमियाँ घटियाँ दूर कर। प्रभु हम तेरे हजूर में आते हैं, कमियाँ घटियाँ दूर कर। हम्म। ऐ शाहों के शहनशाह और इलाहों के तू ऐ इलाह, कर दूर मेरी कमियाँ, घटियों को तू कर पूरा। तूने रहम किया, रूह अपना दिया, तूने रहम किया, रूह अपना दिया, रहने को पाक सदा, रहने को पाक सदा। यसु मेरे खुदा, ये है मेरी दुआ, यसु मेरे खुदा, ये है मेरी दुआ। मुझे लायक सहून बना, मुझे लायक सहून बना। ऐ शाहों के शहन शाह और इलाहों के तू ऐ इलाह, कर कर दूर मेरी कमियाँ, घटियों को तू कर पूरा। कर दूर मेरी कमियाँ, घटियों को तू कर पूरा, घटियों को तू कर पूरा। यीशु मसीह, मैं तेरे लहू के साए के नीचे अपने जीवन को लाता हूँ, अपने परिवार घराने को तेरे लहू के साए के नीचे लाता हूँ। प्रभु जी, मैं अपने परिवार को, अपने आप को तेरे खून की वाचा के संग बांधता हूँ। मैं ब्रदर ललित को, इनके परिवार घराने को तेरे लहू की वाचा के संग बांधता हूँ। प्रभु, मैं डिक्लेयर करता हूँ हमारे जीवन तेरे खून के संग बंधे हुए हैं, यीशु मसीह तेरे लहू के संग। <clears throat> प्रभु, मैं तेरे इन लोगों को तेरे ब्लड कवनेंट के संग बांधता हूँ। Lord, I bind Chandra Mohan and his family with the blood covenant, Amarjeet Kaur and her household with the blood of the Lamb, Runa Navi with the blood of the Lamb, with the covenant of the blood, Tanuja Seth and her family, I bind with the blood of Jesus of Nazareth. I bind Vinod Christian, Vinodini Christian with the blood covenant, with the covenant of the blood. I bind Tara Bansal with the covenant of the blood. <clears throat> I bind Jasveer Singh Surinder and his family with the blood covenant that Jesus sealed and put his signatures in his own blood. I bind Suresh Kumar and Meena Kumari and their household. Lord, I bind this family with the blood covenant. I speak the blood of the Lamb over Suresh Kumar and Meena Kumari. I speak the blood of the Lamb over their children, over their household. Lord, I release the blood right now over their household. Everything that they have and everything that you bless them with, I cover under the blood. I cover their bodies under the blood. May they live a healthy life, Lord, and may they glorify you. <clears throat> Lord, I pray, bless them, Lord, that they have given their house for your kingdom, for your glory. They, Lord, sowed their house for your, for your glory. I pray, Lord, you give them tenfold more blessing for that generosity. Lord, <clears throat> तेरे खून की कुदरत को मैं खोलता हूं <clears throat> इनके घराने पे। खुदावंद, Lord, I bind R. Pamela Ali with the blood covenant of the Lord Jesus of Nazareth. Lord, I bind Danish Danish with the blood covenant. Lord, I bind Gurpreet Singh with the blood covenant. I bind Gurdeep Singh from Dagan and his household with the blood covenant. Lord, I bind Dharminder Kumar with the blood covenant. Lord, I cover these people under the blood covenant. I cover Ravi Prakash Gupta and his family under the blood covenant. Under the blood, under the blood of the Lamb, under the blood. Rima Shamim and her household, I cover under the blood. And Lord, I cover, hallelujah, their household under the blood of the Lamb. Hallelujah. Hallelujah.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Bless Gurdeep Singh. Cover his household under the blood. Lord, I cover Minu Sood and her husband, their family under the blood. Lord, I cover Tanuja Seth and her husband and their family. And Lord, the person that is sick in their home under the blood of the Lamb. Under the blood. खून के साए के नीचे लाता हूँ खुदावंद। Hallelujah. Lord, I cover Manisha Singhi under the blood of the Lamb. Bring her household under the blood. Hallelujah. <clears throat> तेरे लहू के नीचे आते हैं हम सब प्रभु, हम तेरे लहू के संग अपने आप को बांधते हैं। Lord, I tie myself, my household under the blood. खुदावंद, मैं बांधता हूँ तेरे इन लोगों को तेरे खून के साथ, तेरे खून की बाचा के साथ। प्रभु, तेरे खून की आशीष को, तेरे खून के अभिषेक को खोलता हूँ तेरे इन लोगों के ऊपर। हालेलुया। प्रभु, खून के अभिषेक को खोलता हूँ। ब्रदर रमन खान, उसके घराने पे तेरे खून के अभिषेक को खोलता हूँ। तेरा नाम ऊँचा हो खुदावंद हमारे जीवनों में। यीशु मसीह तेरे जलाली नाम में इस दुआ को हम मांगते हैं, आमीन। हालेलुया। <clears throat> मैं परमेश्वर के वचन में से एक छोटा सा संदेश आपको देना चाहता हूं और मैं आपको बताना चाहता हूं कि <clears throat> जब हम सैमुअल नबी की पुस्तक पढ़ते हैं, पहला सैमुअल, उसके तीन चार अध्याय को पढ़ते हैं, <clears throat> तो हम देखते हैं कि परमेश्वर का जो मंदिर है शिलोह में, परमेश्वर के याजकों के भ्रष्टाचार के कारण, परमेश्वर के याजकों के अधर्म के कारण, पाप के कारण परमेश्वर उस मंदिर को, उस हैकल को त्याग देता है। और जब परमेश्वर उस हैकल को त्याग देता है तो शत्रु बलवान हो जाते हैं। आपके जीवन में आपके शत्रु आपके विरुद्ध में प्रबल तब होते हैं जब परमेश्वर का हाथ आपके जीवन से उठने लगता है। हालेलुया। तब आपके शत्रु प्रबल होंगे जब परमेश्वर की हजूरी से आप दूर जाएंगे। तो हम देखते हैं कि परमेश्वर की वाचा के संदूक को शत्रु लोग उठा के ले गए, फिलिस्ती। और फिर हम देखते हैं कि परमेश्वर ने फिलिस्तियों को मारा, उनके ट्यूमर निकल आए और उनके खेतों को सुपरनैचुरली चूहे चट कर गए। तो हम देखते हैं कि उन्होंने सोने के चूहे बनाए, सोने के ट्यूमर बनाए, वाचा के संदूक में रखे और उन्होंने परमेश्वर की वाचा के संदूक को अपनी हद से परे कर दिया। तो <clears throat> किरीत जिरीम में अमीनादाब के घर में परमेश्वर के अहद का संदूक रहा 90 डेज। जब परमेश्वर के अहद का संदूक 90 दिन अमीन अमीनादाब के घर में रहा तो अमीनादाब ने परमेश्वर की हजूरी को बहुत फेमिलियर समझा। उसके हृदय में यहोवा परमेश्वर के लिए वो भूख, वो प्यास और वो खोज नहीं थी। इसलिए यहोवा परमेश्वर की उपस्थिति ने अमीनादाब के घराने को बरकत नहीं दी। कई बार हम परमेश्वर से ओवरली फेमिलियराइज हो जाते हैं। जब हम ओवरली फेमिलियराइज होते हैं तो परमेश्वर का भय, परमेश्वर का सम्मान, परमेश्वर की गरिमा का सम्मान, उसके यश का, उसकी कीर्ति का सम्मान हमारे दिलों से उठ जाता है। हालेलुया। तो प्रभु की आशीष हमारे जीवन पे नहीं आती। हालेलुया। परमेश्वर की भय युक्त उपस्थिति हमारे अंदर वास करनी चाहिए। तो परमेश्वर के ऐद का संदूक राजा दाऊद जो है वो जानता है कि अमीनादाब के घर से परमेश्वर की वाचा का संदूक Obed Edom के घर पहुँच गया। एक व्यक्ति है बाइबल में, उसका नाम है Obed Edom. Obed का मतलब होता है नौकर, बॉन्ड स्लेव। मैंने आपको इस पे बहुत शिक्षा दी तीन चार सेशंस में। Obed means servant, Obed का मतलब बॉन्ड स्लेव, बंधुआ गुलाम। तो मैं आपके लिए वचन पढ़ता हूं। हालेलुया। पहला इतिहास, फर्स्ट क्रॉनिकल्स, पहला क्रॉनिकल्स, उसका चैप्टर नंबर थर्टीन। और सुनिए, मैं <clears throat> उसके आ, पहला इतिहास तेरह अध्याय के नौ वचन से पढ़ता हूं। यहां पे लिखा, and when they came to the threshing floor of Kidon, Uzzah put forth his hand to hold the ark, for the oxen stumbled, and the anger of the Lord was kindled against Uzzah, and he smote him, because he put his hand to the ark, and there he died before God. तो <clears throat> मैंने पहले इस पे आपको संदेश दिया, जिसे हम खलियान बोलते हैं, जिसे हम बोलते हैं थ्रेशिंग फ्लोर, जिसे हम बोलते हैं वो जगह जहां पे गेहूं में से भूसा निकाला जाता है। ये वही जगह है जहां पे परमेश्वर का मंदिर बना। ये वही जगह है जहां पे राजा दाऊद ने जगवेदी बनाई, और ये वही जगह है जहां पे हमारे पुरखे इब्राहिम ने इसहाक को जगवेदी पे रखा। और ये एग्जैक्टली वही जगह है गुलगथा की पहाड़ी, जहां पे यीशु मसीह को क्रूस पे चढ़ाया गया। और ये वही जगह है, मत्ती तीन के बारह में लिखा है, जहां पे यीशु मसीह इस समय खड़ा है अपने खलियान को साफ करने के लिए।
कलीसिया जो है <clears throat> वो उसी जगह बनाई गई है जहाँ पे गेहूँ में से भूसा साफ किया जाता है। हालेलुया। तो परमेश्वर ने मार दिया उज़ा को। तो ग्यारह वचन में लिखा है, David was displeased because the Lord had made breach upon Uzzah, therefore the place is called Perez Uzzah to this day. असली भाषा में लिखा, यहोवा उज़ा पे टूट पड़ा, इसलिए दाऊद दुखी हुआ। बारह वचन में लिखा है, David was afraid, afraid of God, परमेश्वर से डर गया Dawood, saying how shall I bring the ark home to me, कैसे लेके आऊँगा परमेश्वर के अहद का संदूक। तो तेरह वचन में लिखा, so David brought not the ark home to himself to the city of David, but carried it into the house of Obed Edom of Gittith. परमेश्वर का एक दास है जिसका नाम है Obed Edom. Obed Edom, दूसरा सैमुअल छह का ग्यारह, दूसरा सैमुअल तो प्रभु की ओर से है ये, दूसरा सैमुअल छह अध्याय का ग्यारह वचन मैं जल्दी से पढ़ता हूं आपके लिए, सुनिए। दूसरा सैमुअल छह का ग्यारह, And the ark of the Lord continued in the house of Obed Edom the Gittite three months. तीन महीने परमेश्वर के अहद का संदूक एक साधारण व्यक्ति के घर में रहा जिसका नाम है Obed Edom. And the Lord blessed Obed Edom and all his household. यहोवा ने Obed Edom को और उसके सारे घराने को बहुत बरकत दी। ये Obed Edom के घर में राजा दाऊद ने क्यों रखा है अहद का संदूक, जबकि एक बंदे ने अहद के संदूक को ले जाते समय हाथ ही लगाया था, जबकि वो लेवियों के गोत्र का था, तो यहोवा ने उसको मार दिया। तो क्यों साधारण व्यक्ति के घर में परमेश्वर के अहद के संदूक को रखा? क्योंकि Obed Edom यहोवा का उपासक है, यहोवा की आराधना करने वाला है। दाऊद को पता है कि यह प्रभु की स्तुति और आराधना करने वाला व्यक्ति है, इसलिए परमेश्वर के अहद के संदूक को वहाँ पे रखा। हालेलुया। और यहोवा ने उसको फलवंत किया और यहोवा ने उसको बहुत आशीषित किया। हालेलुया। मैं एक और वचन पढ़ता हूं, पंद्रह अध्याय का अठारह वचन। <clears throat> जब यहोवा परमेश्वर ने Obed Edom को बहुत बरकत दी, बहुत आशीषित किया, नब्बे दिन परमेश्वर के अहद का संदूक उसके घर में रहा, तो Obed Edom और Obed Edom का घराना यहोवा के अहद के संदूक के इर्द गिर्द बैठ के दिन और रात उपासना करते थे, और वो और उसके घराने के सदस्य मकौल करते थे। मकौल का मतलब होता है अहद के संदूक के इर्द गिर्द गोल गोल नाचना, एक दूसरे के हाथ पकड़ के। उसका पूरा घराना यहोवा के अहद के संदूक नाचते हुए यहोवा की स्तुति करते थे, आराधना करते थे। निरंतर उनकी आँखें यहोवा के अहद के संदूक पे लगी रहती थी, क्योंकि अहद के संदूक पे, वाचा के संदूक के ऊपर सेनाओं का यहोवा साक्षात सृष्टि का रचिता परमेश्वर विराजमान था। हालेलुया। Obed Edom की पत्नी, उसके बच्चे, उसका घराना, उसके भाई, उसके कजन, उनके परिवार, उनके पूरे का पूरा कुनबा यहोवा के ऐद के संदूक से प्रीति करने लगा और उसके आगे उपासना करने लगे। भाई और बहनों, कुंजी है उपासना। अगर आप यहोवा के उपासक बनेंगे, आराधना करेंगे, स्तुति करेंगे, यहोवा की हजूरी में नाचेंगे, गाएँगे, यहोवा की ओर अपना ध्यान रखेंगे, यहोवा आपको संसार की फिक्रों से बचा के रखेगा। यहोवा आपको संसार में उठने वाले तूफानों से, जलजलों से बचा के रखेगा। यहोवा परमेश्वर आपको संसार की फिक्रों से, संसार के गंदे कामों से महफूज रखेगा। उन अग्निवाणों से आपकी रक्षा करेगा जो शैतान आपके विरुद्ध भेजता है। वो विकट परिस्थितियाँ, वो टेम्पटेशन, आजमाइशें जो शैतान आपके विरुद्ध भेजता है, उनसे यहोवा परमेश्वर आपकी रक्षा करेगा, क्योंकि आप यहोवा परमेश्वर के अहद के संदूक के इर्द गिर्द नाचते, गाते और स्तुति करते रहते हो, और आपने अपने जीवन की बुनियाद यहोवा की हजूरी पे रखी है। आपकी लाइफ लाइन है ऐद का संदूक, आपके जीवन की आधारशिला है यहोवा की उपस्थिति, और आप किसी और चीज को नहीं ढूंढते सिवाय यहोवा परमेश्वर की उपस्थिति को। आप संसारिक चीजें नहीं ढूंढते, आप यहोवा की उपस्थिति को ढूंढते हो। संसारिक चीजें आपके पीछे भागी आती हैं। हालेलुया। यहोवा इस सृष्टि को हुक्म देता है कि वो आपको वो सब कुछ मुहैया करे जिसकी आपको जरूरत है। तो कुंजी है आराधना। Obed Edom एक साधारण व्यक्ति है, लेकिन यहोवा से प्रीति करता है, आराधना करता है, परस्तिश करता है। उसके बेटे, उसकी बेटियाँ, उसके भाई, उसके कजन, उसकी बहनें, उनके घराने, सब के सब यहोवा के उपासक हैं। भाई और बहनों, अपने घराने को, अपने परिवार को, अपने खानदान को सिखाइए आराधना की कुंजी है। आपको मालूम आराधना के लिए जो पहला शब्द है बाइबल में, हिब्रू में, उसका मतलब है साष्टांग दंडवत करना, यहोवा के चरणों में लिट जाना, बिछ जाना। हालेलुया, हालेलुया। ये व्यक्ति Obed Edom गितीत यहोवा की हजूरी से प्यार करता है और इसका सारा घराना यहोवा की हजूरी से प्यार करता है। ऐद के संदूक के आगे साज बजाते और गाते हैं और मकौल करते हैं, गोल गोल घूम के नाचते हैं। ऐद का संदूक 90 डेज इनके घर रहा। ये होती है सुपर ब्लेसिंग। अबंडेंटली यहोवा ने इन्हें ब्लेस किया।
अब सुने एक वचन, पहला क्रॉनिकल्स, पहला इतिहास, उसका पंद्रह अध्याय, उसका अठारह वचन पढ़ता हूँ। And with them the brethren of the second degree, Zechariah ben Jeziel, Shemiramoth, Jehiel, Unni Unni Eliab, Benaiah, Maaseiah, Mattithiah, Eliphelet, Michaiah and Obed Edom and Jeiel the potter. Hallelujah. ये है याजक। Obed Edom जो है एक साधारण व्यक्ति है, लेकिन इसकी गिनती कहाँ की जा रही है अब? याजकों के घराने के साथ। अब आगे चलिए इक्कीस वचन पढ़िए। And Mattithiah and Eliphelet, Mikneiah and Obed Edom and Jeiel and Azariah were with harp on the Sheminith to excel. क्या क्या काम कर रहा है Obed Edom और Obed Edom का घराना यहोवा के आगे साज बजाने के लिए। ये कहाँ यहोवा के आगे साज बजा रहा है? जो तंबू राजा दाऊद ने दाऊद की नगरी में बनाया है। इस व्यक्ति ने क्या किया? जब राजा दाऊद परमेश्वर के ऐद के संदूक को Obed Edom के घर से लेके गया, Obed Edom ने बोला राजा दाऊद से कि मैं और मेरा सारा कुनबा हम यहाँ पे नहीं रहेंगे, हम वहीं रहेंगे जहाँ यहोवा का हजूरी का ऐद का संदूक है। वो अपने घर को गितीत को छोड़ के चले गए राजा दाऊद की नगरी, और क्या करने लगे? ये पोटर बन गए इनके घराने के लोग, यहोवा के भवन के द्वारपाल। और दूसरी जगह क्या लिखा है? साज बजाने वाले गवैये बन गए। और चौबीस वचन पढ़ें, and Shebaniah and Jehoshaphat, Nethaneel, Amasai, Zechariah, Benaiah, Eleazar priest did blow the trumpet before the ark of God, and Obed-Edom and Jehiah were doorkeeper for the ark. इन्होंने कहा हम वहीं रहेंगे जहाँ ऐद का संदूक है। ये बिल्कुल ऐद के संदूक के पास रहने के लिए अपना घर छोड़ के चले गए दाऊद की नगरी में। हालेलुया। जहाँ प्रभु की हुजूरी वहाँ हम वास करेंगे। बहुत से लोग प्रभु की हुजूरी को छोड़ते हैं, उन जगहों को चुनते हैं जहाँ पैसा बहुत हो, जहाँ जॉब बढ़िया मिले, जहाँ बिजनेस फ्लरिश करे। वो प्रभु की हुजूरी को छोड़ देते हैं। और आपको मालूम उनका हाल क्या होता है? बाइबल में यीशु मसीह बताते हैं, एक व्यक्ति यरूशलेम को छोड़ के यरीहो जा रहा था बिजनेस करने के लिए। यरूशलेम है यहोवा की उपस्थिति, यरीहो है पाप की नगरी। तो रास्ते में चोरों डाकुओं ने क्या किया? लूट लिया, मारा और अधमुआ करके छोड़ दिया। आपको भाई और बहनों अपने जीवन में यर्दन नहीं चुनना है। लूत और इब्राहिम जा रहे थे, तो लूत इब्राहिम लूत से कहता है तुम चुन लो जो इलाका चुनना चाहते हो। तो वो यर्दन के पास आए। यर्दन के पास बहुत उपजाऊ जमीन है, बहुत पानी है, हरियाली है। तो लूत अपनी आँखों से देखता है और हरियाली चुन लेता है। लेकिन इब्राहिम चला जाता है वायदे की धरती में।
और लूत गलत जगह चुनता है, क्योंकि वहाँ सदोम और गोमोरा है, वो शहर जो आग से नाश कर दिए गए। तो अपनी आँखों की अभिलाषा से मत चुनिए, चुनिए प्रभु की हजूरी को। हो सकता है आपका नुकसान हो, हो सकता है उतनी जबरदस्त जॉब ना मिले, हो सकता है उतना बढ़िया बिजनेस ना हो आपके पास, हो सकता है उतना बढ़िया घर प्रोस्पेक्टस आपको ना मिले, पर अगर आप प्रभु की हजूरी को चुनेंगे संसार की चीजों के बनिस्बत, तो जो आशीष यहोवा आपको देगा उसका आपको कोई अनुमान भी नहीं है कि कितनी बड़ी आशीष यहोवा परमेश्वर आपको देगा। हालेलुया। अब मैं आपको एक वचन देना चाहता हूं, पढ़िए मेरे साथ। पहला इतिहास का सोलह अध्याय, पहला इतिहास का सोलह अध्याय, और उसका मैं आपके लिए पढ़ता हूं सैंतीस वचन से। सुने। So he left there before the ark of the covenant of the Lord Asaph and his brethren to minister before the ark continually as every day's work required. Asaph कौन है? ये कोरा के बेटे हैं। ये कौन है भाई और बहनों? ये लावियों के वंश के हैं। इनका काम है यहोवा परमेश्वर के आगे साज बजाना और यहोवा परमेश्वर के आगे गीत गाना, ज़बूर गाना, आराधना करना। अब देखें अड़तीस वचन में, and Obed Edom with their brethren three score and eight. Obed Edom के भाई, उसके कजन, उसके खानदान के जितने भी कजन वगैरह भाई, उनकी गिनती है सिक्सटी एट, सिक्सटी एट है। Obed also the son of Jeduthun and Hosah to be the potter. पूरे का पूरा घराना। ओबेद Edom इतना जबरदस्त अगुआ है, इतना जबरदस्त खुदा का दास है कि इसका प्रभाव इसके भाइयों पे, इसके कजन पे, इसके पूरे घराने पे है। सिक्सटी एट लोग इसके घराने के यहोवा की हैकल में और यहोवा की सेवा कर रहे हैं। सिक्सटी एट। उसने बोला हम सारे का सारा, पूरे का पूरा हमारा खानदान, हम सारे का सारा हमारा कुनबा, सारे का सारा कबीला, हम तो भैया यहोवा की आराधना करेंगे। हालेलुया। सिक्सटी एट उसके भाई लोग, पूरा खानदान, पूरा कुनबा, सब के सब चले गए अपने गाँव नगर को छोड़ के। उन्होंने कहा हम संसारिक बिजनेस, संसारिक जॉब, संसारिक कारोबार। आज दुनिया के लोग ना, विश्वासी लोग संसार के धन के पीछे भाग रहे हैं। उनको मालूम नहीं प्रभु की हजूरी क्या मायने रखती है, प्रभु का कलाम क्या। अरे भाई, परमेश्वर एक पल में तेरी जीवन बदल सकता है, एक पल में। जिस पैसे के पीछे तू भाग रहा है, जिस संसारिक चीजों के पीछे भाग रहा है और प्रभु को तुच्छ जान रहा है, प्रभु के कलाम को तुच्छ जान रहा है और प्रभु के कलाम की खोज नहीं कर रहा, प्रभु की हजूरी की खोज नहीं कर रहा, प्रभु के सच्चे दासों की जिनके ऊपर प्रभु की हजूरी है उनकी संगत नहीं कर रहा है, तो जो तू इकट्ठा कर रहा है ना, तेरी जेब में से निकल जाएगा।
सुन ले मेरी बात ध्यान से, ये ठहरेगा नहीं। प्रभु ही सच्चा धन है। इसके पूरे कुनबे ने, पूरे खानदान ने प्रभु को चुन लिया। हम और कोई काम करेंगे नहीं भाई, हम तो यहोवा के भवन में द्वारपाल रहेंगे, हम तो यहोवा की हुजूरी के आगे नाचेंगे, गाएँगे, यहोवा की स्तुति करेंगे। यहोवा खुद हमारी सुधि लेगा। हालेलुया। यहोवा हमारी सुधि लेगा। एक वचन और पढ़ें, इसी का पहले इतिहास का 26 अध्याय, पहला इतिहास उसका 26 अध्याय। अब सुने, मैं पढ़ता हूं उसके चौथे वचन से। Moreover, the sons of Obed Edom were Shemaiah the firstborn, Jehozoda, Jehozabad the second, Jehuah the third, Shakar the fourth, Nethaneel the fifth, Amiel the sixth, Issachar the seventh, Peulthai the eighth, and God blessed them. आठ बेटे हैं इसके, आठ, आठ के आठ यहोवा के संग चलते हैं। पढ़ लो वचन। ये नहीं कि आपके बेटों के जीवन में शैतानी आत्माएँ काम कर रही हैं, वो नशे कर रहे हैं, जनाकारी कर रहे हैं, उनके परिवार बिखर रहे हैं, उनके जीवन पे आशीष नहीं है। ये बंदा आराधक है यहोवा का और अपने पूरी फैमिली का लीडर है, अगुआ है। इसकी बीवी इसकी आज्ञा मानती है, इसके बच्चे इसकी आज्ञा मानते हैं, इसके भाई इसकी आज्ञा मानते हैं, इसके कजन्स इसकी आज्ञा मानते हैं। इसकी रूहानी इन्फ्लुएंस इतनी है कि इसका पूरा कुनबा इसकी बात मानता है। इसने अपने पूरे कुनबे से कहा, भाई हम लोग तो यहोवा की आराधना करेंगे। सारे का सारा घराना यहोवा की आराधना करने के लिए चला गया, द्वारपाल बन गए। यहो देखिए इसका इसका आप 26 का 12 वचन पढ़ें, पहला इतिहास 26 का 12। Among these were divisions of the porters, even among the chief men, having wards one against another to minister in the house of the Lord. ये ड्यूटियाँ बाँध बाँध के यहोवा के भवन में सेवा कर रहे हैं। They cast lots as well as small and the great according to the house of their father for every gate. Hallelujah. तो क्या लिखा, चौदह वचन पढ़ें। चौदह में लिखा है, and the lot eastward fell to Shelemiah, then for Zechariah his son, a wise counselor, they cast lots, and the lot came out northward to Obed Edom southward, and his sons in the house of Ashuphim. देखिए, पूरे का पूरा घराना यहोवा की सेवा में लगा है। हालेलुया। एक साधारण व्यक्ति यहोवा के याजकों में शामिल हो गया। आपको मालूम क्यों? क्योंकि वो यहोवा की हजूरी से प्यार करता है। आपको चाहिए सच्ची यहोवा की हजूरी, आपको बनावटी क्रिश्चियनिटी नहीं चाहिए।
एम्प्टी डेड क्रिश्चियन रिलीजन नहीं चाहिए। यहोवा की हजूरी के खोजी बनिए, सच्ची हजूरी के पीछे भागिए, अपना सब कुछ त्याग दीजिए सच्ची हजूरी के लिए। परमेश्वर की सच्ची हजूरी से कीमती धन कोई और नहीं है। हालेलुया। प्रभु, हम यीशु मसीह के नाम में आपके हजूर में प्रार्थना करते हैं भाई आमिया बिंदु के लिए, भाई महेश के लिए, रतन जी के लिए, कोमल, साइमन, खुदावंद, इन सबको आपके लहू के साय के नीचे लेकर आते हैं। इनके जीवनों में काम करें खुदावंद। प्रभु, इन्हें अपनी ओर खींचें। प्रभु, मोनिका सब्बरवाल के लिए, के घराने के लिए मैं प्रार्थना करता हूँ, इनके बेटे के लिए अपने लहू की कुदरत इन पर रिलीज करें। डेजी वी एस को अपने लहू में छिपाइए। Lord, I pray for William Masih from Britain. Move in his heart. I speak your blood over his life, Lord Jesus. Hallelujah. Lord, bless Mangal Thapa, Shanti Thapa. Bless their children, Lord. Bless Sukhi Randhawa. Let your hand be upon Sukhi Randhawa, Lord Jesus. Lord, Pastor John, I pray for him, Lord. Samson. Hallelujah. खुदावंद तेरा धन्यवाद हो, तेरे लहू की जय हो। आज का सारा दिन हम जहाँ जहाँ जाएँ तेरे वचन को फैलाएँ खुदावंद। उपासना आराधना में तेरा दिन व्यतीत करें, लोगों के संग बैठ के आराधना उपासना करें, तेरी पवित्र हजूरी हमारे बीच में उतर आए खुदावंद। हालेलुया। तेरा नाम ऊँचा हो। यीशु मसीह तेरे जलाली नाम में इस दुआ को हम मांगते हैं, आमीन। जय मसीह की।